Hello Libra, welcome to our angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ। आइए देखते हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में लिब्रा आपके लिए क्या यूनिवर्स बताना चाहते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ कर Libra. Okay, hmm, infatuation and obsessed love. जो भी पर्सन है बहुत ज़्यादा ऑब्सेस है। Queen of cups, okay, the star, okay. तो मैं देख पा रही हूँ लीब्रा, अगर आपका दिल किसी ने तोड़ा है, ठीक है, आपका दिल अगर किसी ने तोड़ा है तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि बात बन सकती है। ये पर्सन जो भी है ये आपके साथ रिलेशनशिप ठीक करना चाहेगा, ओके, ठीक करना चाहेगा। एक चीज़ और मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, आप दोनों का रिश्ता मुझे फ़िलहाल इन फ्यूचर ऐसा लग रहा है कि कुछ बात हो बन सकती है एंड आप दोनों का रिश्ता फिर से ठीक हो सकता है, ठीक है। मैजिशियन का कार्ड है, या तो ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहा है या आप उसे मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है। नहीं तो वो कोशिश करेगा कि आप दोनों का रिश्ता ठीक हो या फिर आप कुछ करोगे, क्योंकि यहाँ आप दोनों में से कोई एक पर्सन बहुत ही ज़्यादा ऑब्सेस है एक से। और मैं बता दूं, शायद आप दोनों का अलग होने का रीज़न भी ये ऑब्सेशन हो सकता है, क्योंकि अपने पार्टनर को स्पेस चाहिए होती है और जब ये ऑब्सेशन बढ़ता है तो रिश्तों में प्रॉब्लम्स आती हैं। और एक कुछ कुछ मुझे यहाँ जो दिख रहा है कि आप दोनों के जो जो प्रॉब्लम है, जो रिश्ते में इश्यूज़ हैं, अगर आप दोनों मिलके बात कर लो तो शायद चीज़ें ठीक हो सकती हैं। ऐसा है कुछ सिचुएशन। अगर आप दोनों के बीच बात हो तो आप दोनों एक दूसरे को, आप दोनों के अंदर वो कैपेसिटी कि आप दोनों एक दूसरे को हील कर लें, ठीक है। मेल्स अगर मैं देख रही हूँ तो ये वुमेन आपसे बहुत प्यार करती है, ये पर्सन, ये जो फीमेल है ये बहुत ज़्यादा इमोशनल है, या तो आपने इनको हर्ट कर दिया है और इसकी वजह से इन्होंने बाउंड्रीज क्रिएट कर दी है, ठीक है, लेकिन स्टिल ये आपको प्यार करती हैं। और अगर फीमेल्स आप देख रहे हो तो मैं देख पा रही हूँ कि या तो आप ऑब्सेस हो या तो वो, पर आपका होना थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, जिसकी वजह से वो जो पर्सन है आपका वो आपसे भाग रहा है क्योंकि उसको उसको स्पेस नहीं मिल रही है। अगर आप दोनों ये इस तरह की मिसअंडर जो अगर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग आप दोनों की हुई है, जैसे कि मैंने पहले बोला कि आप दोनों के बीच ऐसा मुझे कुछ दिखाई दे रहा है, अगर आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन होती तो चीज़ ठीक हो सकती हैं, पर एक राइट कम्युनिकेशन, राइट कम्युनिकेशन मतलब विद अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, क्योंकि यहाँ अंडरस्टैंडिंग की कमी हो सकती है। हम्म, आइए देखते हैं और क्या पता चलता है लीब्रा के लिए। Universe please guide.
ऐसा क्यों लग रहा है मेल्स, ऐसा लग रहा है कि आप अगर उस पर्सन से, उस फीमेल से ऑब्सेस थे तो अब उस फीमेल का ध्यान कोई और मेल रख रहा है, जिसकी वजह से आपके लव लाइफ में इश्यूज़ हुए हैं। और ये कोई न्यू न्यू अभी शुरू हुआ है उसका रिश्ता एंड वो उसकी कंपनी इंजॉय कर रही है। हम्म। चलिए देख लेते हैं। या आपका मेल फीमेल्स किसी और फीमेल को एंटरटेन कर रहा है, चाहे जैसे भी मिले हो, उनके बीच केमिस्ट्री अच्छी हो रही है, जिस वजह से आप ऑब्सेस हो रहे हो, या फिर आप दोनों का और आपका ऑब्सेशन बढ़ा है और आपकी इनसिक्योरिटीज़ बढ़ी है अपने पार्टनर को लेकर और आप दोनों अलग हो गए। उनका किसी और के करीब जाना ही आपका सबसे बड़ा कारण बना है, या फिर आपका ऑब्सेशन इतना था कि उसको किसी और पर्सन के साथ बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला है, जिसकी वजह से ये रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आई है। Let's see universe. Okay, irreplaceable, the way you love can never be match. Yes obviously, इतना ऑब्सेशन, इतना ऑब्सेस लव कोई नहीं करता, ठीक है, और इस तरह का लव कहीं नहीं मिल सकता। फ़िलहाल इसे लव कहेंगे, बट I don't know किसे लव कहेंगे या नहीं, बट उसको कहीं ना कहीं ये फील हो रहा है कि इस ऐसा प्यार मुझे कोई नहीं कर सकता जैसे आप करते हो। एटलीस्ट वो आपकी लव की रिस्पेक्ट करता है, पर ये पर्सन को स्पेस चाहिए। ओके लेट्स सी और क्या है। अनअप्रिशिएटेड, ओके, डिसऑनेस्टी, झूठ भी बोला गया है और यही वजह है। Broken, chase, I don't want to chase any more. वो आपको बार चेज नहीं करना चाहते हैं, वो अब आपके पीछे और नहीं भागना चाहते हैं। अगर ये पर्सन आपसे ऑब्सेस था तो अब वो पीछे हट रहा है क्योंकि वो टूट चुका है। I feel shattered about the situation, broken. अगर आप दोनों में से किसी ने भी एक पर्सन को झूठ बोला है तो ये पर्सन जो भी है वो सह नहीं पाया है, ठीक है, क्योंकि ये पर्सन काफ़ी इमोशनल है और उससे नहीं बर्दाश्त हुई ये चीज़। अगर किसी ने भी आप या उन्होंने झूठ बोला है तो एक ये रीज़न है आप दोनों का रिश्ता टूटने का।
ओके, और अब वो आपको चेज़ नहीं करेंगे, शायद अब तक कर रहे थे, या फिर ये आपकी एनर्जी है, आप इन्हें चेज़ कर रहे थे तो शायद अब आप नहीं करोगे। हम्म, ये अब आप पे डिपेंड करता है कि अगर ये आपकी एनर्जी नहीं है, आप अभी भी चेज़ कर रहे हो, तो ये उनकी एनर्जी है कि वो अब चेज़ नहीं करना चाहते आप। ठीक है, आइए और देख लेते हैं। Universe please guide. Distance horizon, long distance relationship, कुछ लोग के लिए लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप रहा है। अच्छा, ओके, फाइनेंशियली हेल्प भी की है एक दूसरे की, या करियर की वजह से उनको आपसे दूर रहना पड़ा, करियर की वजह से इस पर्सन को रिच बनना है, या हो सकता है ये पहले से ही रिच है, अच्छा अर्न करता है, अच्छा कमाता है, ठीक है, या तो इसे रिच बनना है, इसे ज़्यादा पैसे कमाने हैं, करियर की वजह से ये आपसे दूर गया है, लॉन्ग डिस्टेंस हुआ, हो सकता है पहले आप साथ रहते हो और ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हुआ, और या तो ये पर्सन तक काम में बिजी रहने लगा कि आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स हुई हैं, या ये वर्क प्लेस पे किसी पर्सन से मिला है, किसी फीमेल से, जिसकी तरफ ये अट्रैक्ट हुआ है ये पर्सन। हम्म, और हो सकता है अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस में हो तो दूरी भी एक रीज़न बन सकती है आप दोनों के अलग होने का। ओके, देखते हैं अब आपके पर्सन के मन में क्या चल रहा है आपको लेके। Universe please guide. Queen of swords, नाराज़गी, गुस्सा, या कह लो कि क्लैरिटी चाहिए, जो कि क्लैरिटी नहीं है, कंफ्यूजन है इस रिश्ते में। बहुत सारी चीज़ें तो यहाँ पे क्लियर आप दोनों के बीच में हुई ही नहीं है, आप दोनों की सही से बात ही नहीं हुई है एक दूसरों से, और हो जाए तो शायद ये जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है या जो प्रॉब्लम आप दोनों के बीच में आई ये क्लियर हो सकती है, एंड ये पर्सन को क्लैरिटी चाहिए फ़िलहाल, और अगर नहीं चाहिए तो ये पर्सन नाराज़ या गुस्सा है आपसे। हम्म, तो टावर, टावर बहुत कुछ कह जाता है, टावर बहुत कुछ कह जाता है। सेपरेशन, और अच्छा खासा सेपरेशन, कोई छोटा मोटा नहीं कि दो दिन बात नहीं हुई, तीन दिन बात नहीं हुई, नहीं। The tower, ओके, हम्म, यहाँ अदर लोग इन्वॉल्व हैं, टू वो फैंस। ये पर्सन ने बहुत पेशेंस ले रखा है फ़िलहाल तो इस रिश्ते को लेके, इस, इन चीज़ों को लेकर। और शायद ये आपके अगेंस्ट क्यों मुझे दिख रहा है, जैसे ये या तो किसी पर्सन के इन्फ्लुएंस में आके आपके अगेंस्ट गया है, पर ये अभी भी आपके अगेंस्ट वाली ऊर्जा में, मतलब आप दोनों एक दूसरे के ऊपर देख रहे हो, यहाँ एक मेल है फीमेल, ऑब्वियसली मेल फीमेल के बीच ही रिलेशनशिप रहा होगा आप दोनों का, अगर नहीं भी रहा तो कोई बात नहीं, पर यहाँ दो पार्टीज़ हैं आप देख रहे हो, ठीक है, और दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ दिख रही, मतलब तलवार देख रहे हो आप दोनों की। और जो यहाँ पे आया है ना टू ऑफ सोर्ड्स, ये भी साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ये इस वजह से भी हुआ है क्योंकि आप दोनों की सही से कम्युनिकेशन नहीं हुई है, आप दोनों के बीच में सही कम्युनिकेशन नहीं रही है, इस रीज़न से ये चीज़ हुई है। या तो ये आपका पूरा सच नहीं जानता, या ये आपके प्यार को देख नहीं पा रहा क्योंकि ये इन्फ्लुएंस्ड है, ठीक है, क्योंकि इसने तो अपने आँखों में पट्टी बाँध रखी है, इसे कुछ नज़र नहीं आ रहा चीज़ों को, या तो ये देखना नहीं चाहता, ठीक है। हम्म। बस स्टिल मैं कह सकती हूँ पर्सन आपके बारे में सोचता है और आपको स्टॉक करता है, क्योंकि यहाँ पे टू ऑफ वैंड्स है। ये अभी बाहर नहीं निकला है, इस चीज़ के बारे में सोचता है, या आप पे नज़र भी रखता हो सोशल मीडिया पे, या हो सकता है कोई म्यूचुअल जो आप दोनों के बीच का कोई कनेक्शन हो, ठीक है। ओके, आइए देख लेते हैं और क्या है यहाँ पर। पर कहीं ना कहीं जैसे आपका कार्ड आया है, ये भी चाहता है कि आप दोनों के बीच में कहीं ना कहीं सुलह हो जाए, चाहे अभी आप दोनों की बन ना रही हो, पर मन में एक कॉर्नर में हो सकता है आप दोनों के बीच कोई ईगो फाइट है, या बहुत गर्मा गर्मी आर्ग्यूमेंट हुई है, क्योंकि दोनों ही तलवार पकड़े हुए हैं, कुछ बोला भी है एक दूसरे को बुरा, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगा, जिनसे हो रहा बोले, पर कहीं ना कहीं एक, एक बैलेंस अभी भी, जैसे ये टू ऑफ कप्स आप देख रहे हो, आपने टू ऑफ कप्स का कभी कार्ड देखा होगा टैरो में, यहाँ पे दो कप्स हैं, एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड होने की ज़रूरत है। आप ये देख रहे हो कप को आपस में उड़ेल दिया गया, मतलब थोड़ा सा एक दूसरे में तो या रम जाओ, या एक दूसरे को जो जैसे उसे एक्सेप्ट करो, या एक दूसरे को समझने की कोशिश करो। यहाँ पे समझना बहुत ज़रूरी है, अगर नहीं समझोगे तो चीज़ें ऐसी ही जाएँगी।
Mystery, mystery इस वजह से है क्योंकि कोई अच्छी कम्युनिकेशन नहीं है, या मिस्ट्री इस वजह से है कि कुछ छुपाया गया था, डिसऑनेस्टी, या भी अभी भी कुछ छुपाया जा रहा है, हिडन फीलिंग्स, म्यूज़िक के म्यूज़िक से कनेक्ट है ये पर्सन, प्रपोजल, ओके, इसे किसी ने प्रपोज किया है, एक्स लवर किसने किया है वो भी समझ में आ गया। या हो सकता है कि आपका एक्स लवर वापस आके आपको प्रपोज करे, कोई प्रपोजल दे कि वापस से एक हो जाते हैं, चलो, क्योंकि उसकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है और शायद उसे अकल आ जाए। टावर का कार्ड स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी हो सकती है। ओके, बिटवीन द लाइंस, कोई तो है आप दोनों के बीच में, तो कुछ डिफरेंसेस आ चुके हैं आप दोनों के बीच में। मैं सिर्फ इतना कहूँगी, सबके लिए नहीं, लेकिन यहाँ पे कुछ लोग ऐसे हैं जिनके एक्स पार्टनर वापस आ सकते हैं प्रपोजल लेकर, जो कि उस पर्सन की अवेकनिंग चल रही है और वो पेन से गुजर रहा है बहुत, पर स्टिल ये ईगो अभी भी सर पे सवार है। अगर आप दोनों के बीच में कैसे भी कम्युनिकेशन हो जाती है तो कुछ चांसेस बन सकते हैं कि आपका रिश्ता ठीक हो। पर जिस तरह से सिचुएशन दिख रही है, ऐसा तो नहीं है कि आपके पार्टनर का कोई एक्स लवर वापस आ गया हो और उसने आपको ये बात बताई ना हो। हम्म, चलिए देखते हैं उनका नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। Universe please guide. Judgement, yes, मैंने कहा कुछ लोगों के लिए अच्छी न्यूज़ हो सकती है। जजमेंट, ओके, रिकंसलेशन, कुछ लोगों के लिए रिकंसलेशन। हम्म, ये बंदा कोशिश करेगा क्योंकि ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहा आपके साथ सेपरेशन, क्योंकि ऑब्सेस है आपसे। क्वीन ऑफ वैंड्स, स्ट्रेंथ। अब ये आप पे है कि आपको इसको मौका देना है कि नहीं, क्योंकि मैं देख पा रही हूँ कि प्रपोजल आता नज़र आ रहा है आपके एक्स लवर की तरफ से। हम्म, हो सकता है कुछ लोग अभी भी उसे एक्स ना मानते हो, कोई बात नहीं। आ, एक चीज़ ये क्यों मुझे नज़र आ रही है, कि यहाँ पे कोई किसी का ऐसा कोई पार्टनर है जिसकी शादी हो रही है और शादी हो रही है तो उसे अपने पेरेंट्स के कहने पे शादी करनी पड़ रही है, वो नहीं चाहती है या नहीं चाहता है फिर भी। और एक ये रीज़न है कि आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स आई हैं और शायद इस चीज़ के बारे में शायद उन्होंने कुछ हद तक छुपाने की कोशिश की थी या वो नहीं चाहते थे आपको पता चले, ये हो सकता है सबसे नहीं, बट ये भी एक रीज़न दिख रहा है कि सामने वाले पर्सन की मैरिज हो रही है, उसकी फैमिली चाहती है इसलिए वो दुखी है और वो उस प्रपोज़ल को एक्सेप्ट करने के लिए मजबूर है, वो कुछ नहीं कर सकता या कर सकती, जो भी है। हम्म, और ये एक वजह हो सकती है आप दोनों के बीच में सेपरेशन की और झगड़े की, कोई अदर प्रपोजल, वो भी मैरिज का। हम्म, चलिए देख लेते हैं और क्या है यहाँ पे आपके लिए guidance क्या है, ये भी जानना ज़रूरी है कि यूनिवर्स आपको क्या बताना चाहती है। ओके, बहुत सारे हैं तो मैं ऐसे लेना पसंद करूँगी, जो भी आ गया। ओके, देखते हैं क्या है आपके लिए मैसेज यूनिवर्स की तरफ से। कार्मिक कनेक्शन, हाँ समझ गए हम। जेलस, जेलस ये वही कर सकता है जो ऑब्सेस हो, या फिर आप दोनों के रिश्ते से कोई जेलस था जिसने ऐसा किया है, या कोई तो है किसी तरह की जेलसी है, या तो आप जेलस हो रहे हो उसे किसी और के साथ देखकर मैरिज करते हुए, या फिर कोई और था जो आप दोनों के रिलेशनशिप से जेलस हो रहा था और उसने ये चीज़ कोशिश की आपको अलग करने की। हम्म, सॉलिड फाउंडेशन, मजबूती लाना रिलेशनशिप में बहुत ज़रूरी है। अगर तो ये पर्सन वापस आता है तो अपने रिश्ते पे काम करिएगा, क्योंकि यहाँ पे ये पर्सन वापस आ सकता है, यूनियन है, रिकन्सिलेशन है, ठीक है। तो जिससे जो मैच हो रहा है वो ले भाई, जिसकी पार्टनर शादी करके जा रही है तो उसका मैं कुछ नहीं कर सकती, पर जिसके पार्टनर रिलेशनशिप यूनियन चाह रहे हैं तो वो यूनियन चाह रहे हैं। स्टेइंग कनेक्टेड, ये पर्सन आपसे कनेक्टेड रहना चाहता है, चाहे कुछ भी हो जाए, ये आपसे बात करेगा, बहुत जल्द आपसे बात करेगा। अप इन द एयर, यस, अभी भी लव है आप दोनों के बीच में। बहुत लोग मुझसे कहते हैं मैम कब तक बात करेगा, राइट, कब, आखिर कब, कब बात करेगा। लेट्स सी, देख लेते हैं कुछ इसमें से guidance मिलता है क्या। कब तक बात करेगा आपका पार्टनर। ये थोड़ा ज़्यादा हो गया कुछ लोगों का।
यस, दो आए हैं तो दोनों को ही लिया जाएगा, कुछ लोगों के लिए और कुछ लोगों के लिए, ठीक है। तो जिससे जो रेजोनेट हो रहा वो लीजिए, जो कि एक जनरल रीडिंग है। ओके, आइए देखते हैं। Gifts of love, okay, love bombing. एक बहुत शातिर है इस रिश्ते में। कौन? ऑब्सेस जो है वो नहीं, जो जिसने ऑब्सेस किया है वो, वो प्यार का बम गिराता है और फिर भाग जाता है, और आप पागल होते हो उसके प्यार में कि मुझे वो चाहिए, मुझे वो चाहिए। वो बहुत चालाक है। हम्म, हो सकता है उसका सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा है, इस वजह से आप उसके तरफ बहुत अट्रैक्टिव फील करते हो। Heart unlock, okay. Divine feminine and physical relationships important रहे इस पर्सन के लिए। ये कोई फायर साइन भी हो सकता है। टू फेस, कोई टू फेस पीपल है। हो सकता है ये टू फेस पीपल वो है जो जेलस हो रहा है, या तो ये वो पर्सन है जो लव बॉम्बिंग कर रहा है आपके साथ, पर वो प्यार है नहीं एग्जैक्टली, वो चाहता है कि आप इसके पीछे पीछे लगे रहो, ठीक है। गैम्बल, किसी के लिए तो ये लव गैम्बल है। कोई तो खेल खेल रहा है, कोई तो खेल खेल रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा सतर्क रहने की ज़रूरत है, ठीक है। सबके लिए तो नहीं होगा क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है, बट जिनके लिए है वो समझ जाए, ओके। तो ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.